दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। आपके साथ मौजूद हूं हरियाणा विधानसभा चुनाव के बाद की कांग्रेस की स्थिति को लेकर। हरियाणा विधानसभा चुनाव के बाद कांग्रेस के अंदर जो हालात हैं, मैंने उससे अपने कई वीडियोस में आपको रूबरू कराया है। हमने आपको बताया है कि कांग्रेस के अंदर विधानसभा चुनाव हारने के बाद स्थिति कुछ ऐसी बनी हुई है कि एक तरफ तो नेता हैं जो एक दूसरे पर आरोप लगा रहे हैं, चुनाव के अंदर गुटबाजी करने के आरोप लगा रहे हैं, आरोप ये लगा रहे हैं कि अमुक गुट के नेता ने उनका साथ नहीं दिया, अमुक गुट के नेता ने मेरा साथ नहीं दिया। एक दूसरी तरफ भूपेंद्र सिंह हुड्डा जी वाला ग्रुप है जो पूरी तरह से आरोप लगा रहा है ईवीएम पर, जो पूरी तरह से कह रहा है कि ईवीएम ने चुनाव हरा दिया। और इस सबके बीच में कांग्रेस की, जो कांग्रेस के राष्ट्रीय बड़े नेता हैं राहुल गांधी और मल्लिकार्जुन खड़गे, कांग्रेस के राष्ट्रीय अध्यक्ष और कांग्रेस के हरियाणा जो लोकसभा में विपक्ष के नेता राहुल गांधी, इनके साथ कांग्रेस के जो बड़े नेता हैं उन्होंने विधानसभा चुनाव के परिणाम के तुरंत बाद एक कमेटी बनाई थी, फैक्ट फाइंडिंग कमेटी, कि जो ये देखेगी आखिर चुनाव क्यों हारे। उस फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट अब कांग्रेस आला कमान के पास है और उस फैक्ट फाइंडिंग कमेटी की रिपोर्ट के बाद में या तो इसे डैमेज कंट्रोल के लिए कहें और या फिर कहीं भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदय भान को बड़ी चिंता है, गंभीर चिंता है कि आखिर भैया हम हार क्यों गए चुनाव। भूपेंद्र सिंह हुड्डा और कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदय भान, क्योंकि पूरे चुनाव के अंदर इन दोनों नेताओं पर, खासकर हुड्डा साहब पर पूरा दारोमदार था। और अब जब कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष चौधरी उदय भान ने कमेटी बनाई है, वो कमेटी बनाई है कि हरियाणा विधानसभा चुनाव में हार के कारण क्या रहे, हार के कारणों को जानने की जो कमेटी बनाई है, उस कमेटी के जो मुखिया हैं, कमेटी के जो चेयरमैन हैं, कमेटी के अध्यक्ष हैं, वो है हरियाणा सरकार के पूर्व कैबिनेट वजीर, पलवल के पांच बार के विधायक और अभी हाल ही का पलवल का विधानसभा चुनाव लगातार दूसरी बार हारने वाले भूपेंद्र सिंह हुड्डा के समधी करण सिंह दलाल। उस कमेटी के अंदर करण सिंह दलाल के साथ में आफ्ताब अहमद भी हैं, नूंह के विधायक। उस कमेटी के अंदर विजय प्रताप सिंह भी हैं, फरीदाबाद के बड़खल के जो विधायक प्रत्याशी कैंडिडेट थे, और इसके साथ साथ जो लोकसभा कैंडिडेट थे चौधरी महेंद्र प्रताप, उनके बेटे हैं विजय प्रताप। इस कमेटी के अंदर वीरेंद्र सिंह राठौर भी हैं, मनीषा सांगवान भी हैं, बुल्ले शाह भी हैं। आठ सदस्यीय कमेटी बनी है। वो कमेटी अब जांच करेगी, पता लगाएगी कि आखिर चुनाव क्यों हारे।
लेकिन दोस्तों, सवाल तो जनता के भी होते हैं। सवाल तो कांग्रेस के उन कार्यकर्ताओं के भी होंगे जो बड़ी उम्मीदें संजोए हुए थे कि प्रदेश के अंदर कांग्रेस का शासन आएगा। कांग्रेस के वो ग्रास रूट के वर्कर्स जिनको लगता था कि अब दस साल के सूखे के बाद बहारें वापस लौटेंगी। अगर कुठाराघात होता है तो दोस्तों हमेशा कार्यकर्ताओं पर हुआ करता है, क्योंकि राजनेता तो चुनाव लड़ लड़ा करके उसके बाद में अपने धंधे में लग जाते हैं, लेकिन जो ग्रास रूट का वर्कर होता है, जो जमीनी कार्यकर्ता होता है, उस पर जो बीतती है वो कार्यकर्ता ही जानता है। और इस वीडियो में मैं बात करूंगा कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की तरफ से। कांग्रेस के वो कार्यकर्ता जो घर बैठे हुए कांग्रेस का प्रचार करते हैं, कांग्रेस के वो कार्यकर्ता जिन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि किसको टिकट मिल रहा है, वो कार्यकर्ता जिनको कोई फर्क नहीं पड़ रहा कि कौन चुनाव जीत करके जाएगा, उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ता कि कौन से गुट से कौन नेता है, कौन से गुट से कौन नेता नहीं है। अगर उनको फर्क पड़ता है तो सिर्फ ये कि उनकी पार्टी अगर सत्ता में आ सकती थी तो क्यों नहीं आई। अब करण सिंह दलाल जो पांच बार के विधायक रहे हैं, तजर्बेकार अनुभवी नेता हैं, पुराने नेता हैं, खांटी नेता हैं और जानते हैं कि क्या-क्या सच्चाइयां हुआ करती हैं। वो जांचेंगे कि आखिर चुनाव में हार के कारण क्या रहे। दोस्तों, फरीदाबाद लोकसभा के अंदर सात विधानसभा क्षेत्रों में कांग्रेस हार गई। फरीदाबाद लोकसभा क्षेत्र जिसके अंदर नौ विधानसभा की सीटें आती हैं, जिसके अंदर हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष चौधरी उदयभान की विधानसभा सीट है होडल, जिसे चौधरी उदयभान हार गए। चौधरी उदयभान चुनाव हार गए हरेंद्र रामरतन से। इस लोकसभा के अंदर यानी कि जो फरीदाबाद लोकसभा के अंदर पलवल की विधानसभा आती है, जहां से खुद करण सिंह दलाल चुनाव हार गए तैंतीस हजार से ज्यादा वोटों से। पैंतीस साल का राजनीतिक तजर्बा पैंतीस साल के युवा के सामने चुनाव हार गया। इस चुनाव को हार गए विजय प्रताप, जो 2019 में तो लगभग 2500 वोट से हारे थे और अब चुनाव आते आते वो छियासठ सौ वोट से हार गए। इस चुनाव के अंदर हार गए नीरज शर्मा, एनआईटी के कैंडिडेट, और मार्जिन छोटा मोटा नहीं, मार्जिन रहा पैंतीस चालीस हजार वोट का। सतीश फागना ने चुनाव हरा दिया उनको। इस चुनाव में हार गए रोहित नागर, नए नवेले कैंडिडेट बड़े अरमानों से टिकट लेकर के आए होंगे। ललित नागर जिनका टिकट कटा था वो बागी होकर के चुनाव मैदान में थे और दूसरे स्थान पर रहे। बल्लभगढ़ में चुनाव हार गई पराग शर्मा, कांग्रेस की कैंडिडेट मूलचंद शर्मा ने उनको हराया और पराग शर्मा जी तो चौथे स्थान पर रही, जमानत भी नहीं बची। वो भी बड़े अरमान से टिकट लेकर के आई थी। शारदा राठौर का टिकट काट करके पराग शर्मा को दिया गया था। शारदा राठौर दूसरे स्थान पर रही, लगभग अठारह उन्नीस हजार वोटों से वो भी हारी।
रघुवीर सिंह तेवतिया चुनाव जीते और मोहम्मद इजराइल चुनाव जीते। रघुवीर सिंह तेवतिया पृथला से और मोहम्मद इजराइल हथीन से चुनाव जीते। दोस्तों, मैं आपसे जो कह रहा था कि सबसे जो परेशान होता है, कुंठित होता है, बेचैन होता है, जिसके अंदर चिंता होती है, जिसके अंदर परेशानी होती है, जिसके अंदर व्याग्रता होती है, वो होता है कार्यकर्ता। और मैं आपसे कह रहा था कि कांग्रेस के कार्यकर्ताओं के बेस पर, कांग्रेस के कार्यकर्ताओं की जवान बनकर मैं इस वीडियो में बात कर रहा हूं। सवाल तो यह भी उठेगा कि लोकसभा चुनाव क्यों हारे? सवाल तो यह भी उठेगा कि लोकसभा चुनाव के अंदर कांग्रेस के कई नेताओं पर आरोप लगे थे, कई नेताओं पर, और उनके अंदर कई नेता तो ऐसे थे जो टिकट लेकर के भी आ गए। आप बुरा ना मानिएगा, ऐसे कई नेता थे, एक या दो नहीं, कई नेताओं पर बात चली कि इन्होंने कांग्रेस के अधिकृत प्रत्याशी के लिए कहीं किया कुछ और दिखाया कुछ। हालांकि ये बात तो चौधरी महेंद्र प्रताप बता सकते हैं और या फिर कांग्रेस के वो नेता जिन्होंने कि किया कुछ और दिखाया कुछ, जिनके मन में कुछ और था और जो कुछ सामने कुछ और करके ला रहे थे। आरोप तो कई लगे थे उसमें। और उसके बाद में लोकसभा चुनाव के बाद पौने दो लाख के आसपास जब वो लोकसभा की सीट हार गई और उसके बाद जब विधानसभा चुनाव की तैयारी शुरू हुई तो तभी से ही बड़ा गंभीर मंथन और चिंतन शुरू हो गया था। मैं आपको बताऊं, पलवल जिले के अंदर, पलवल जिले के अंदर अगर मैं आपसे कहूं, क्योंकि करण सिंह दलाल चेयरमैन हैं, चौधरी हर्ष कुमार को विधानसभा चुनाव से ठीक पहले कांग्रेस में लाया गया था। मुझे ध्यान है अच्छे से कि लोकसभा चुनाव के अंदर जो कार्यकर्ताओं का जो सहयोग समर्थन था उसका धन्यवाद करने के लिए करण सिंह दलाल द्वारा जो पलवल के बड़े नेता हैं उनके द्वारा धन्यवाद सभा बुलाई गई थी और उस धन्यवाद सभा के अंदर चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा आए थे। हालांकि उस धन्यवाद सभा में जो लोकसभा चुनाव के लिए अगर थी तो महेंद्र प्रताप जी तो नहीं थे, उनके प्रतिनिधि भी नहीं थे, लेकिन करण सिंह दलाल जी ने जो सभा बुलाई थी उस सभा के अंदर भूपेंद्र सिंह हुड्डा थे और चौधरी उदय भान थे। कई नेताओं ने ज्वाइन किया था कांग्रेस को। चौधरी हर्ष कुमार को भी तिरंगा पटका पहनाया गया था उस सभा के अंदर। चौधरी हर्ष कुमार ने भी ज्वाइन की थी। जब चौधरी हर्ष कुमार ने कांग्रेस ज्वाइन की थी तो बात चली थी कि हथीन विधानसभा क्षेत्र से दावेदारी होगी उनकी। हथीन में तो इजराइल पहले से ही मजबूती से चल रहे थे, तो क्या चौधरी हर्ष कुमार को किसी शर्त के साथ में या किसी आश्वासन के साथ में कांग्रेस में लाया गया था? अगर कोई शर्त थी और आश्वासन था तो फिर वो पूरा क्यों नहीं किया गया? और अगर नहीं था तो उनको पहले क्यों नहीं बताया गया? क्योंकि आप मान करके चलें कि होडल और हथीन विधानसभा के अंदर भले ही हथीन विधानसभा चुनाव कांग्रेस जीत गई, मोहम्मद इजराइल चुनाव जीते, चौधरी उदयभान चुनाव हारे, भले ही चौधरी उदयभान ने कांग्रेस का प्रदेश अध्यक्ष होने के नाते और कांग्रेस के जो बड़े नेताओं के अनुशंसा के बाद में हर्ष कुमार जी को पार्टी से निकाल दिया, लेकिन जो चौधरी हर्ष कुमार ने डेंट डाला होडल विधानसभा क्षेत्र को हारने के पीछे, अगर मैं कहूं कि चौधरी हर्ष कुमार की बड़ी भूमिका थी तो उससे आप कहीं किनारा नहीं कर सकते। बात ही आ जाती है कि क्या सोच समझ करके नहीं लिया गया था। और उसके बाद एक बात दोस्तों और चलती है, सबसे बड़ी बात जो कार्यकर्ता पूछते होंगे अपने नेताओं से चुनाव हारने के बाद में, भले ही वो सामने ना कह पाते हों, लेकिन जिज्ञासा तो उनकी होती होगी अपने नेताओं से पूछने की कि आखिर करण सिंह दलाल के खिलाफ कौन-कौन नेता काम कर रहे थे, कौन-कौन नेता थे जो नहीं चाहते थे मोहम्मद इजराइल चुनाव जीते, ऐसे कौन से नेता थे जो नहीं चाहते थे रघुवीर सिंह तेवतिया विधायक बनकर के विधानसभा में जाएं, चौधरी उदयभान के खिलाफ काम करने वाले कौन से कांग्रेस के कैंडिडेट और कद्दावर नेता थे। लखन सिंगला अगर चुनाव हारते हैं तो उनके खिलाफ भी कुछ कांग्रेस के नेताओं ने क्या भूमिका निभाई थी। हालांकि सामाजिक बात है एक, और सामाजिक के साथ मैं आध्यात्मिक कहूं, रामचरितमानस के अंदर गोस्वामी तुलसीदास कहते हैं, कर्म प्रभाव विश्व करी राखा, जो जस करही सो तस फल चाखा। यानी कि जो जैसा करता है उसको वैसा भोगना पड़ता है। मैं आपसे बात कर रहा था क्योंकि आ, मैंने आपसे बताया इस वीडियो के अंदर कि कार्यकर्ताओं के मन की बात मैं आपसे कर रहा हूं, और कार्यकर्ताओं की एक कुंठा है, कार्यकर्ताओं के अंदर निराशा है, कार्यकर्ताओं के अंदर कहीं ना कहीं क्षोभ विक्षोभ ये सब कुछ जरूर होगा कि आखिर जीती हुई बाजी हारे क्यों। और अब जिसका वो फैक्ट्स जांचने के लिए चले हैं कांग्रेस के नेता, पहले तो कांग्रेस के आला कमान के निर्देश पर छत्तीसगढ़ के पूर्व मुख्यमंत्री भूपेश बघेल, जहां के चुनाव हारने के बाद भी फैक्ट्स जांचे गए थे, उन्होंने हरियाणा की हार के फैक्ट्स जांचे। उनके साथ में राजस्थान के एक विधायक ने फैक्ट्स जांचे। इनके साथ में कांग्रेस के कई नेता जिन पर कार्यकर्ताओं की तरफ से अनदेखी के आरोप भी लगे, चाहे वो केसी वेणुगोपाल हों, चाहे वो माकन साहब हों, उन्होंने भी फैक्ट्स जांचे। और अब हरियाणा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष की तरफ से बनाई गई कमेटी, जिसके चेयरमैन करण सिंह दलाल हैं, वो जांचेंगे कि आखिर हार के कारण क्या रहे। और मैं वही बता रहा था आपसे कि कार्यकर्ता भले ही सामने आकर के ना पूछें, कार्यकर्ता ये तो जरूर पूछेंगे कि साहब ये तो बता दीजिए कि महेंद्र प्रताप का विरोध करने वाले लोगों ने क्या विजय प्रताप का विरोध भी किया था। कार्यकर्ताओं के दिलो दिमाग में ये बात तो जरूर रहेगी कि क्या नीरज शर्मा ने कोई लोकसभा चुनाव में कुछ कर दिया था जो उनको विधानसभा चुनाव में देखना पड़ा। कार्यकर्ताओं के दिलो दिमाग में ये बात भी जरूर आएगी कि आखिर लखन सिंगला चुनाव क्यों हारे, जो ये कहा करते थे कि अगर विपुल गोयल को टिकट मिल गया तो बड़े आराम से चुनाव जीत जाएंगे।
ये चुनाव दोस्तों जो विधानसभा का चुनाव था, और क्योंकि कांग्रेस की बात चल रही है और कांग्रेस के अंदर इस समय जो स्थिति है, तमाम नेता एक दूसरे पर लांछन डाल रहे हैं, कीचड़ उछाल रहे हैं, तमाम नेता ईवीएम पर आरोप लगा रहे हैं। 1650 पन्ने की चिट्ठी के रूप में जवाब दिया है चुनाव आयोग ने, तो अब कांग्रेस के नेता उस जवाब से सहमत भी नहीं है। कांग्रेस के जो बड़े नेता हैं चौधरी भूपेंद्र सिंह हुड्डा, वो कह रहे हैं कि अदालत में भी जाएंगे। ये सबका राइट है, सबका संवैधानिक अधिकार है सवाल करना, चुनाव आयोग से सवाल करना, ईवीएम पर आरोप लगाना। लेकिन एक बात बड़ी या सटीक बैठती है दोस्तों, एक बात बड़ी सटीक बैठती है कि आरोप लगाने की बात तो ठीक है, आरोप तो आप लगा सकते हैं, लेकिन पहले अपने गिरेबान में भी झांक करके देखना होगा कि आखिर उनसे भी कहीं कोई कमियां तो नहीं रह गई थी। अगर आप किसी के सामने नहीं बता सकते तो आप आईने के सामने जाकर बता सकते हैं, क्योंकि आईना कभी झूठ नहीं बोलता। आप आईने के सामने बता सकते हैं कि आखिर जो चुनाव के अंदर जो हालात बने, जो चुनाव के अंदर स्थिति हुई और जिसके अब वो फैक्ट्स जांच रहे हैं, उस फैक्ट्स के पीछे कहीं उनकी भी कोई बातें छुपी हुई तो नहीं है जो सामने आ जाएं। गालिब का एक शेर है, गालिब का एक शेर है कि धूल चेहरे पर थी और आईना पहुंचते रहे। अब कांग्रेस के लोग, कांग्रेस के नेता, कार्यकर्ता जब फैक्ट्स जांचते हैं तो उससे पहले उनको अपने अंतर्मन में झांक करके जरूर देखना चाहिए। ये जरूर देखना चाहिए कि आखिर राहुल गांधी को चुनाव प्रचार से पहले किसने ये बता दिया कि यहाँ पर सब कुछ भालो भालो है, आप आराम से विदेश घूम करके आ जाइए। आखिर किसने रोका होगा कांग्रेस के बड़े नेताओं को? आखिर क्यों ऐसा चला होगा कि जब मान लीजिए कि कहीं किसी नेता के समर्थक को टिकट मिला हो और वहां पर दूसरे नेता जाएं भी ना और जाएं तो उनका नाम ना लें, चाहे वो शमशेर गोगी कह रहे हों। ये तमाम प्रकार की बातें हैं और इसकी सबके पीछे जो महत्वपूर्ण बात यह है कि अब फैक्ट्स जांचने वाले लोग क्या उन फैक्ट्स को भी सामने लाएंगे जो लोकसभा चुनाव और विधानसभा चुनाव के दौरान में कांग्रेस के नेताओं की आपसी सिर्फ फुटव्वल या आपसी उनकी जो ग्रुपबाजी की वजह से सब कुछ चला। वैसे आपको क्या लगता है कि क्या कांग्रेस को कांग्रेस ने हराने का काम नहीं किया? आपको क्या लगता है कि चाहे वो लोकसभा चुनाव था या विधानसभा चुनाव, मुझे याद आती है चौधरी वीरेंद्र सिंह डूमर खां की बात कि जिनको टिकट मिल गया था उन्होंने समझा वो नेता हैं और जिनको नहीं मिला उन्होंने समझा उनका कांग्रेस से कोई मतलब नहीं। क्या ऐसा ही नहीं था? और क्या आपको लगता है कि इस हार से भी क्या कांग्रेस कोई सबक लेगी? कमेंट्स बॉक्स में जरूर बताएं। जुड़े रहे हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।